स्कूल के मास्टर और उसके बाद आंगनबाड़ी के सेविका और सहायिका को बोलते हैं आप लोग इसमें भ्रष्टाचारी फैलाइए। किस स्कॉलरशिप की आड़ में इतनी बड़ी भ्रष्टाचार का मुहिम चला रहे हैं जिसको हम ग्रामवासियों चाहे कोई भी लोग इस बातों को ध्यान नहीं दे रहे। क्यों? क्योंकि जो बच्चे स्कूल में पहुंचेंगे तो बच्चे मध्याह्न भोजन को खोजेंगे। इसी कारण यह लोग अब चाह रहे हैं कि अब स्कूल में बच्चा आए ही नहीं और यह लोग इस स्कॉलरशिप की आड़ में इस स्कॉलरशिप की आड़ में अटेंडेंस बना करके या बच्चे को मध्याह्न भोजन के साथ जानिए कि आप खिलवाड़ किया जाए, बच्चे को स्कॉलरशिप आ जाए, वह इस बात को समझ करके बनाते हैं कि मध्याह्न भोजन वाला पैसा जो है ना पूरा का पूरा पैसा हमारे जेब में आ जाए। अब क्या चीज पे उतर गए मध्याह्न भोजन के पैसा बचाने को लेकर के। तो हम पूरे बिहार के ए टू जेड प्रतिनिधियों से हम यही आग्रह करेंगे, आप सभी लोग जाकर के स्कूल में और वहां के अटेंडेंस चेक करिए कि कितने प्रतिशत बच्चे उपस्थिति का, कितने प्रतिशत बच्चे वहां पे पहुंचे हुए हैं, कितने प्रतिशत बच्चों का हाजिरी बनता है। हमारे चैनल के साथ बहुत सारे प्रतिनिधि लोग जुड़े हुए हैं, हम इतनी जानकारी आपको दिए हैं तो आपसे हम यही चाहते हैं आप सभी लोग जाकर के स्कूल में एक एक स्कूल में आप जाकर के यह जांच करें कि वहां पे कितने बच्चे की उपस्थिति हुई है और बच्चे की उपस्थिति नहीं है उन बच्चे बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी जी और बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar जी से यही हम बातों की आग्रह करेंगे कि आप स्कूल के इस भ्रष्टाचार को आप उजागर करने का काम करें। फिर आप कोशिश करेंगे कि हमारे इस वीडियो जितने भी लोगों तक पहुंचे, जितने लोगों तक पहुंचे वह ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि बिहार के ए टू जेड तेरह करोड़ की आबादी वाली बिहार में इस प्रकार की भ्रष्टाचार को फैलने से रोका जा सके। नहीं तो हमारे तो किराए है, लेकिन अब शिक्षा में भ्रष्टाचारी नहीं चलेगी। या शिक्षा में जो आप भ्रष्टाचारी करना चाहते हैं, हमारे बच्चों के भविष्य के साथ आप खेलना चाहते हैं, यह नहीं चलेगी। बिहार के ए टू जेड भ्रष्ट
बिहार के माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी एवं बिहार के माननीय शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी जी, आज हम आपको बिहार के एक ऐसे भ्रष्टाचार के बारे में बताएंगे जो आपको आंगनबाड़ी से लेकर के और सरकारी स्कूल जिसमें कि भोजन बनते हैं, सभी सरकारी स्कूल प्राइमरी से लेकर के और संकुल संसाधन केंद्र सभी तक फैला हुआ है। और ऐसी भ्रष्टाचारी का उम्मीद हम करते भी नहीं हैं। इस चीजों को समझ लीजिए। एक तरीके से बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar जी कहते हैं बच्चे को पढ़ाओ, और एक तरीके से बच्चे को पढ़ाने के लिए स्कूल भेजने के लिए तरह तरीके के विज्ञापन निकालते हैं और तरीके तरह तरीके के पेपर में, वो अखबार में, मीडिया टीवी चैनल में वह तरह तरह के विज्ञापन छपवाने का काम करते हैं। और एक तरीके से वो अपने सरकारी स्कूल के मास्टर और उसके बाद आंगनबाड़ी के सेविका और सहायिका को बोलते हैं आप लोग इसमें भ्रष्टाचारी फैलाइए। अब यह भ्रष्टाचारी क्या प्रकार का है, तो चलिए इस वीडियो को अंत तक आप बने रहिए। हम आपको पूरे इसके अंदर के अंतराल के या ऐसी भ्रष्टाचारी है जहां पे लोग इस पे सवाल ना करते हैं और ना मीडिया कर्मी, हमारे मीडिया भाइयों एवं पत्रकारों जो लेखन सामग्री से जुड़े हुए हैं, कोई लोग इस बातों को नहीं छुपाते हैं कि इतनी बड़ी इतनी बड़ी भ्रष्टाचार हमारे बिहार में चल रहा है और हम लोग चुपचाप देख रहे हैं। यह कॉमन सी बात है। चलिए इस चीजों को हम देखते हैं। तो देखिए, आंगनबाड़ी बिहार में लगभग, बिहार के लगभग सवा लाख वार्ड जो है, बिहार में लगभग सवा लाख वार्ड है और सभी वार्डों में लगभग एक एक आंगनबाड़ी कार्य, मतलब एक एक आंगनबाड़ी संचालित है। और उसके बाद समझ लीजिए इस सवा लाख बिहार में लगभग अस्सी हजार से प्लस मिडिल स्कूल है और उसके बाद संकुल संसाधन केंद्र है। और यह सभी में आंगनबाड़ी से लेकर के और संकुल संसाधन स्कूल में, प्राइमरी विद्यालय में, मध्य विद्यालय में, सभी में भोजन का काम चलता है।
बच्चे जितने भी पढ़ने जाते हैं सभी को भोजन मिलता है और उसके बाद सभी में बच्चे को जो बच्चे की उपस्थिति ज्यादा रहती है तो उन बच्चे को छात्रवृत्ति मिलता है। इस बात को समझ लीजिए, उन बच्चे को छात्रवृत्ति मिलता है। यही छात्रवृत्ति की लालच में देखिए बिहार में बहुत बड़ी भ्रष्टाचार फैला हुआ है और ना बिहार के एक लोग इस बात को ध्यान दे रहे हैं और ना यहाँ के मीडिया कर्मी इस बातों को उठा रहे हैं। इस बातों को समझ लीजिए सबसे पहले कि क्या यह भ्रष्टाचारी है। देखिए बिहार में जो यह छात्रवृत्ति के नाम पर क्या भ्रष्टाचारी चल रही है, तो सबसे पहले समझ लीजिए बिहार में जिन बच्चे का जो एब्सेंट यानी कि उपस्थिति चार प्रतिशत यानी कि सिक्सटी प्रतिशत से ज्यादा रहता है, उन बच्चे को स्कॉलरशिप दिया जाता है। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar जी के द्वारा बच्चे को लोभ लालच इसलिए यह दिया जाता है ताकि बच्चे ज्यादा से ज्यादा बच्चे पढ़े लिखे आगे बढ़े। लेकिन उसी तरीके से एक बिहार के चाहे कोई भी टीचर शिक्षक, कुछ शिक्षक ईमानदार है इस बात में कहीं भी किंतु परंतु नहीं है, लेकिन ज्यादातर शिक्षक ऐसे हैं कि इस स्कॉलरशिप की आड़ में इतनी भरी भ्रष्टाचार का मुहिम चला रहे हैं जिसको हम ग्रामवासियों चाहे कोई भी लोग इस बातों को ध्यान नहीं दे रहे। इस बातों को सबसे पहले समझ लीजिए। देखिए इस स्कॉलरशिप की आड़ में जो बच्चे स्कूल नहीं जाते हैं उन बच्चे का भी अटेंडेंस कंप्लीट रहता है, उन बच्चे का भी हाजिरी बना हुआ रहता है और जब बच्चे का छात्रवृत्ति आ जाता है तो उसी बच्चे के माता पिता और सभी लोग खुश रहते हैं। माता पिता और उनके जो भी लोग हैं वो सभी लोग खुश रहते हैं कि चलिए हमारा अब क्या हो गया, स्कॉलरशिप आ गया। लेकिन इसी चक्कर में देखिए बिहार में इस प्रकार की भ्रष्टाचारी चल रहा है जिसको आप लोगों को समझने की जरूरत है, अपने बच्चों को स्कूल भेजने की जरूरत है। स्कूल में स्कॉलरशिप के लिए आप नहीं पढ़ा रहे हैं, स्कूल में बच्चे को ज्ञान के लिए आप पढ़ा रहे हैं। इस बातों को समझ लीजिए। तो यहाँ पर देख लीजिए यह स्कॉलरशिप आपके बच्चे को आ गया, उसमें देख लीजिए सभी मध्य विद्यालय एवं आंगनबाड़ी केंद्रों में मध्याह्न भोजन की व्यवस्था किया गया है बिहार सरकार के लिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे वहां पे जाके जुड़े। मध्याह्न भोजन की अवस्था यानी कि वहां पे व्यवस्था किया गया है। लेकिन यह स्कॉलरशिप की आड़ में जो बिहार के जितने भी शिक्षक हैं, जितने भी शिक्षक एवं शिक्षिकाओं हैं, जितने भी प्रिंसिपल है, प्रधानाध्यापक हैं, सभी लोग क्या किए, बच्चे के बिना उपस्थिति में भी बच्चे का अटेंडेंस पूर्ति कर देते हैं। इससे बच्चे का माता पिता भी खुश और बच्चे भी खुश। लेकिन इसमें देख लीजिए जो मध्याह्न भोजन की जो अवधि है, इसमें आपके साथ बहुत बड़ी भ्रष्टाचार प्रधानाध्यापक जी कर रहे हैं और इसी कारण बिहार के मुख्यमंत्री हजारों लाखों करोड़ों रुपया यानी कि विज्ञापन में खर्च कर देते हैं कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे स्कूल के साथ जुड़े। लेकिन यही प्रधानाध्यापक यही मध्याह्न भोजन के बचाने के फिराक में इनकी सैलरी से ज्यादा, इनकी सैलरी से ये लोग खुश नहीं है, तो अब यह मध्याह्न भोजन की जरिया बना करके बच्चे को स्कूल की शिक्षा से दूर कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो बच्चे स्कूल में पहुंचेंगे तो वो बच्चे मध्याह्न भोजन को खोजेंगे। इसी कारण यह लोग अब चाह रहे हैं कि अब स्कूल में बच्चा आए ही नहीं, और यह लोग किसी भी प्रकार से बच्चे को ना अब शिक्षा अच्छे देने का काम कर रहे हैं, न स्कूल में अच्छी प्रकार से शिक्षा और ना पढ़ाई करने का काम कर रहे हैं, ना पढ़ाई करने का काम कर रहे हैं, और बस केवल बच्चे को जो है ना अब स्कॉलरशिप पे उतार दिए हैं। और यह बात जान लीजिए, इस स्कॉलरशिप की आड़ में, इस स्कॉलरशिप की आड़ में अटेंडेंस बना करके यह बच्चे को मध्याह्न भोजन के साथ जानिए क्या खिलवाड़ किया जा रहा है। बच्चे का मध्याह्न भोजन, प्रत्येक बच्चे का मध्याह्न भोजन का पैसा आता है स्कूल को, जिसमें कि चावल दाल अलग-अलग दिनों में अलग-अलग भोजन की व्यवस्था भी है। इस बातों को समझ लीजिए और इस बातों को भी देख लीजिए कि यही मध्याह्न भोजन को, यही मध्याह्न भोजन को जरिया बना करके बिहार के ए टू जेड स्कूल का शिक्षक और हेडमास्टर साहब बिहार के मुख्यमंत्री का इतनी बड़ी प्रोजेक्ट को, इतनी बड़ी इस पैसा को लगा करके वो लोग तरह तरह के प्रचार करवाते हैं, विज्ञापन करवाते हैं, टीवी में पत्रकार लोगों से पेपर में करवाते हैं कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे को स्कूल के साथ जोड़िए। लेकिन यही शिक्षक लोग क्या करते हैं, यह मध्याह्न भोजन का पैसा बचाने के लिए बच्चे को स्कूली शिक्षा से दूर रखते हैं कि ना स्कूल में पढ़ाई होगा और ना बच्चे पढ़ने आएंगे। बस बच्चे का गार्जियन और बच्चा भी बस स्कॉलरशिप के लिए बेचैन रहे कि स्कॉलरशिप हमारे बच्चे का पैसा आया कि नहीं आया। और इसी चक्कर में बच्चे नहीं स्कूल जाते हैं, फिर भी उनका पैसा आ जाता है, क्योंकि उनका अटेंडेंस तो बना रहता है। और उनका अटेंडेंस बनाने के बनाना बनाते हैं शिक्षक कोई भी, या इस बात को समझ करके नहीं कि बच्चे को स्कॉलरशिप आ जाए, वह इस बात को समझ करके बनाते हैं कि यह मध्याह्न भोजन वाला पैसा जो है ना, पूरा का पूरा पैसा हमारे जेब में आ जाए। और मध्याह्न भोजन के पैसा में इतना बड़े घोटाला है कि इसको कम से कम एक बार जांच की जरूरत है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी जी, आप इस मध्याह्न भोजन वाले पैसे को एक बार जांच करवाइए और फिर आपको पता चलेगा कि, कि बच्चे की कितनी प्रतिशत उपस्थिति स्कूल में रहती है और कितने प्रतिशत बच्चे का हाजिरी बनाया हुआ रहता है। हम आपको दावे के साथ कहेंगे कि बिहार में जितने भी सरकारी स्कूल है वह सभी में ज्यादा से ज्यादा तो 20 प्रतिशत बच्चे पहुंच पाते हैं, बाद बाकी 80 प्रतिशत बच्चे का अटेंडेंस जो है ना, यह बच्चे को माता पिता को भी खुश करने के लिए और बच्चे को भी खुश करने के लिए उनको स्कॉलरशिप के लिए बना दिया जाता है। और प्रधानाध्यापक जी चाहे शिक्षक जी इसलिए खुश हो जाते हैं कि मध्याह्न भोजन का पैसा उनको मिल जाता है। और इसको लेकर के आप जान लीजिए, इसको लेकर के लाखों करोड़ों रुपया का घोटाला है, ऐसी यह बड़ी घोटाला है। हमारे हमारे चैनल के साथ बहुत सारे प्रतिनिधियों लोग जुड़े हुए हैं। हम इतनी जानकारी आपको दिए हैं तो आपसे हम यही चाहते हैं, आप सभी लोग जाकर के स्कूल में एक एक स्कूल में आप जा करके यह जांच करें कि वहां पे कितने बच्चे की उपस्थिति हुई है, और बच्चे की उपस्थिति नहीं है उन बच्चों का स्कॉलरशिप नहीं जाना चाहिए। और जब स्कॉलरशिप नहीं जाएगा तो वहां के माता-पिता और बच्चे भी स्कूल जाएंगे, और जब स्कूल जाएंगे तो यही शिक्षक लोगों का जो यह मध्याह्न भोजन पर जो इतनी बड़ी जो पैसा इन लोगों को जेब में जाता है, यह जाने से रुकेगा। बिहार भ्रष्टाचार का जरिया बन चुका है। बिहार जैसे भ्रष्टाचारी राज्यों में अब यह शिक्षक जो कि बच्चे का भविष्य संभालने वाले होते हैं, अब उन लोगों के उन लोगों से इस प्रकार की यह व्यवस्था की उम्मीद नहीं की जा रही थी, लेकिन यह प्रकार की व्यवस्था किया जा रहा है। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar जी कहते हैं कि यह बच्चे को शिक्षक का काम है कि जगह-जगह जा करके बच्चे को जो है ना उत्साह करना, वहां के लोगों की यह जानकारी देना कि अब आप अपने बच्चे को पढ़ने के लिए स्कूल भेजिए। लेकिन यही शिक्षक लोग जो है ना अब क्या चीज पे उतर गए हैं, मध्याह्न भोजन के पैसा बचाने को लेकर के। तो हम पूरे बिहार के ए टू जेड प्रतिनिधियों से हम यही आग्रह करेंगे, आप सभी लोग जा करके स्कूल में और वहां के अटेंडेंस चेक करिए कि कितने प्रतिशत बच्चे उपस्थिति का, कितने प्रतिशत बच्चे वहां पे पहुंचे हुए हैं और कितने प्रतिशत बच्चों का हाजिरी बनता है। पूरे महीनों का अटेंडेंस देखिए और उसके बाद बच्चों से पूछिए कि यह बच्चा कितना दिन आया है और यह बच्चा कितना दिन आया है। और यह अटेंडेंस के चक्कर में कुछ ऐसे होते हैं कि कुछ जुनून जो विद्यार्थी लगातार स्कूल जाते हैं उन बच्चे का भी यह अटेंडेंस काट करके उन लोगों को यह स्कॉलरशिप नहीं भिजवाने का काम करते हैं, और इसी कारण स्कॉलरशिप का भी झंझट है बिहार में। तो इसलिए हम आपसे बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी जी और बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar जी से यही हम बातों की आग्रह करेंगे कि आप स्कूल के इस भ्रष्टाचार को आप उजागर करने का काम करें, फिर आपको पता चलेगा कि बिहार में कितनी भ्रष्टाचार यह स्कूल से है। और बिहार के अब लगभग स्कूलों में अब हम जा करके भी हम देखने का काम करेंगे कि यह प्रकार की भ्रष्टाचार कितने स्कूल में चलती है, और हम आपको चैनल के माध्यम से बताने की भी कोशिश करेंगे। तो आपको किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ सकते हैं, इसका लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हुए हैं। आप हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पे जुड़ सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से, मैसेज के माध्यम से जुड़ सकते हैं। और हम इतना कोशिश करेंगे कि हमारे इस वीडियो जितने भी लोगों तक पहुंचे, जितने लोगों तक पहुंचे वह ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि बिहार के ए टू जेड तेरह करोड़ की आबादी वाली बिहार में इस प्रकार की भ्रष्टाचार को फैलने से रोका जा सके। नहीं तो हमारे बच्चों के भविष्य को अंधकार में रखा जाता है, हमारे बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। बिहार में ए टू जेड जगह भ्रष्टाचारी तो है ही है, इस बात में कहीं भी किंतु परंतु की राय है, लेकिन अब शिक्षा में भ्रष्टाचारी नहीं चलेगी। या शिक्षा में जो आप भ्रष्टाचारी करना चाहते हैं, हमारे बच्चों के भविष्य के साथ आप खेलना चाहते हैं, यह नहीं चलेगी। बिहार के ए टू जेड भ्रष्ट पदाधिकारियों से यह अपील है कि आप हमारे बच्चों के भविष्य के साथ नहीं खेले। और इस भ्रष्टाचारी का उजागर करने के लिए हम बिहार के माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी से और बिहार के माननीय शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी जी से आग्रह करते हैं। तो धन्यवाद, फिर मिलेंगे नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए आपको जय हिंद, बाय बाय। वीडियो अच्छा लगा होगा तो जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके शेयर कीजिए, ऐसी जानकारी फिर देखने को मिलेगी।